नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल पर आपको स्वागा था आप अगर चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना आज बनाने चलने संड्विच और देखो ब्रेड अब निकाल लिए हूँ अब चल रही हूँ और समां सब मिर्च करके फिर इसमें मैं जैसे जैसे मतलब करूंगी और इसे आपको दिखाती रहूंगी और इस नाना स्टार्ट करती हूँ चल रही हूँ मिक्स करने है पहले से मैं टमाटर कर लिए हूँ जैसे धनिया है गोल मिर्च है प्याज है हरी मिर्च है आप इसमें मिक्स करूंगी मैं दाही ये आप इसमें मिक्स करके इसमें डाल लिए हूँ उसके बाद आप मैं डाले हूँ इसमें नमक नमक डालके इसक किसी को ज़्यादा मन है किसी को और। और गुक रूर지 को मिक्स कर ढूलोंगी यह करढ़क रीच अब ही यह रखने हैं है इसमें यालो इसको इसको भी इसमें ऐड करणिए इसके सबस्थ अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी अब फिर इसके बाद आपको दिखाऊंगी कैसे से ब्रेड में भरके आप देखते रहना मिक्स करना मेरा अब मिक्स कर ली हूँ आप चलो दिखा रहे हूँ मैं इसमें कैसे भरूँगी यह इसको यह रख लिए हूँ चकले पर आप इसको इसकी अंदर मैं फिर इसमें हलका से लगा लूँगी कि ताकि अच्छे से दोनों अच्छे लगें कि एक माँ चिपाग जाएं यह यह देखो यह इस तरीके से मैं इससे करके इसके हूँ हो गया अब रख रहें इसके तावे अब थोड़ा हो जाएगा फिर इसको मैं बनाना स्टार्ट करूंगी अफिर उसके बाद तवे पर मैं सेखती जाओंगी अफिर सब तयार हो जाएगा जितना भी इसका मसाला है जितने ब्रेड माएगा उतने में मैं भरूंगी इसका यह हटा दी हूँ आप इसमें यह है मखाने के टिक के इसको मैं आइसे चाको से निकाल ले रहेंगी इस चाको से निकाल ले आप इसको मैं तवे फरा दूँगी क्यात आप इसको मैं हलका दाल गूंगी यह तो आप इसको आइसा मैं पेलटा मारने हो चममस से यह कितने अच्छा कलर दे रहे दिया यह देखो आप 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 ये अच्छा कलर श्या गि जैसे दूसरा भी एक खिक ज्या एक पहले मैं से एक दिती और मकळ ज्या मैं तवेख भूला लेती हूं सब लोग टिक फराते हैं मगर मैं ज्यादा डाल देती हूं जो की घुल जाता है अच्छे से तवा पर चाय अब गरब हो गई है अब चाय जादे लोगें उसके प्याले में करने हैं यह चाय थोड़ा मैं बीच से कट कर दूँगी खाने मा अच्छा लगे यह और इसको मैं रखनूंगी प्लेट में इसके अंदर से अच्छा दिख नहीं रहा यह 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 लोग कि देखने में तो यह बहुत अच्छा लग रहा है देखते हैं खाने में कैसा लगते है अब बहुत ही लाज़ा वाब है